नमस्कार मैं हूँ आपके साथ वक्ता दुबे एपी एन के लोग प्रीय कानूनी प्रोग्राम लीगल हेल्प लाइन में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है इसमें हमारे कानूनी विशेशग या रोजमर्रा की जिंदगी की समस्याओं से जुड़े कानूनी मसलों पर आ आप भी इस प्रोग्राम से जुड़ सकते हैं और फोन करके कानूनी राय ले सकते हैं आज हम आपको महिलाओं से दुर्विवहार से जुड़ी कानूनी जानकारी देंगे महिलाएं हमीश्रा से यौन शोशन और हिंसा का शिकार रही है चाहे घर होया दफ्तर या फिर सारव जरूरत है जागरुकता की आज हम आपको महिलाओं से दुर्विवहार से जुड़ी कानूनी जानकारी देंगे जानकारी के लिए हमारी कानूनी विशेशग्या आदेवक्ता रिशिपाल सिंग जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं तो रिशिपाल जी आपको महिलाओं से दुर्विवहार से जुड़े तमाम नीयम कानूनी जानकारी देंगे अगर आपका भी इस मसले से दुड़ा हुदा कोई सवाल है तो आप फून करके राए ले सकते हैं फून लाइन्स खुल चुब चुकी है तो एक बार आपको विश्य की जानकारी फिर्स दे दें, महिला दुर्वेवहार से जुड़ी कानूनी जानकारी के लिए आप टीवी स्क्रीन पर फ्लैश वो रहे नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं और हमारे कानूनी विश्य शग्य के साथ जुड़कर राय मश्वरा कर सकते हैं हमारे नंबर्स हैं 0120-6127-937-0120-6127-938 साथी साथ है इंडिया लीगल अप हेल्पलाइन नंबर पर भी आप कॉल करके इससे जुड़ी हुई जानकारी ले सकते हैं आप मुप्त कानूनी सलहा ले सकते हैं इसका नंबर है 8377-009645 चले कारी करम के शुरुआत करते हूं रिशिपाल जी सबसे पहले हम आपसे यही जानना चाहेंगे कि ट्रेन या प्लेन में अगर महिला से दुर्वेभार हो तो पीड़ता कैसे शिकायत करें देखे वक्ता पिष्ले कुछ समय से आपने भी दिखा होगा कि न्यूस्पेपर्स में और बहुत जगा यह शिजायते हारी है कि महिला उनके साथ के दुर्वेभार पैले तो अकसर हम देखे थे कि यहां भी ऐसा सानुवा अगता स्कूल हो गया स्कूल के बाहर हो गया जैसे लगाता लगाता हम प्रगति करें लोग चलती ट्रेन में चलती जो अरो प्ले में लगाता उसके अंदर ऐसे हाथ से हो रहें आपना धितने लोगाता थे टुर्वेभार होता है कोई परशान होती है तो एक तो एक तो आप जियान देखेंगा अगर जो रिज़ध पुलिस पोर्ष होती है अगर उसके जानकार बी जाती है तो वह पर आपको तुछ थाइता बदान करती है सब्सक्राइब करते हैं, इसके अलावा आप देखाऊंगा पिछे पुछ समय से जिस टूइटर है, टूइटर का भी लोग बहुते हैं, जब भी कोई दुर्वेवार होता है या परेशान होती है, तो तुरंच जो है उसको टूइट करते हैं, जैसे जो रेल्बे की पुले र और जब नहीं करते हैं, अलावा एक और परेशान होती है, आप उस तेशन के लिवार का जाएं, जो यह जो रिजर्व पूस होता है, और जहां कर दो अच्टेशन्मास्टर स्क दो एक और चौकि एकपनिस के जो पिए उसको सब्सें इंप्रॉटर्ड कर देखेंगा एसे ह्पूर्बी स्पोर्ट के था पूरी यात्रा तक होता है तो पूरी यात्रा तक होता है तो एक्टिती वह दिखने तो उसे कर सकते हैं उस अपराजी को और अपराजीक अरे परादी पो आगे अपराद करने में रोका जाता है और इसके अलावा जो कानुनी साहत होती है वो तरविदान की जाती है जी बिलकुल रिशिपाल जी ऐसी खबरें अकसर आती रहती है कि होटल या लॉज में गुप्त कैमरों से कई लोगों की तस्वीरे ली गई है साथी साथ महिलाओं के साथ ऐसा कई बार सुनने में आता है इसके लिए दोशियों को किस धारा के तहत क्या सजा हो सकती है या क्या उर्माना लगाया जा सकता है जो जो ट्राल्रूम से अंदर भी लोग यह रेंगा समय कर तो जब से ट्रूम रहाए इस दुप कैमरे बनाना एक नो पोट तो जो पोटोगराफिय व्यूज़ग्राफिय करना इस तक आफ बावब उस वीडियो ऊपोटो को वाइरत करना इस अपने आग में आई इसी कि जो पोटो या जो बनाता है उसको कर लेइबाद ूसको करता है। अपने आप में नॉन भेलिवल अफैंसे और अपराजी को भी सजा है। वह सासकागेद वह सजा हो जिसने एक पर पहले श कर देखता है। अरोप्लेन है अरोप्लेन के लगाता आप जो कुछ समस्क्रा सुनने में आपने एक एक फैलो पैसिंजर में किसी महीला के आथ पर यूरीन कर दिया जिसे तब चीजे जो है अपने अपने बहुत इंपोर्टेंट है कि महीला को बहुत जरूरी है कि जब भी कोई परिशानी होती है तो वो अपनी जो प्रॉब्लम से उनको प्रैलो जो साथ के लोगों को जुरू शेयर करें तो जिसे कोई ने कोई इसको जो पॉब्लिक दोगेन में लेकिया और उसके कारवाई होगी जो आप समाल कहते है जो इती से रिलिजएड है आइटी से रिलिजए सेक्सव केंदा है जब माली की अपराजी पारे पारे पता रहता है तो यह जो पता है कि उस अपराज से और भी ज्यादा लोग जो जो ले हो यह उस वीडियो को यह खोटो को आगे वायल करने बाले और ज्यादा लोगों जो आप जब आपना अपना यह और बाकि जो आपराद हैं जो लगाता लगाता एड होते चलियाता है फिर पुलिस उसे आप से कारवाई करें तो बहुत जिरूब यह कि आप प्रोप्रोप्रेट जो भी आपके साथ हुआ है वो पुलिस को जाने का लिए जी बिलकुल रिशिपाल जी क्या साइबर लाओं के साथ चेड़ चाड़ की जाती है उन्हें निशाना बनाया जाता है जो गलत तस्वीरे लेके उसका जो प्रमूशन किया जाता है सोशल मीडिया पर डाल दिया जाता है पोस्ट करके तो क्या इस तरीके के अपराद भी इसी तरह की श्रेडी में आते हैं बिलकुल जाता है यह जो जाता है यह जो जाता है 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 जाता ह वो किसी चीज को शेयर कर दें तो वो अपराद नहीं लेटे लें को सीसा विप्टिय कर मान की उनकी इपर इद्ददत की और कि महिला के जो फोतोग्राफ है या वीडियो जै उनको वो बारें करता है तो अपने अपराद है इसके लावत टेक्नोलोजी सा जो साइबर क्राइम सुरिध अपराइब यह सामने आटे सिसके इंदर जो घर में महोघूद कारिब कwend रोगा हूटा इन्टाप यह भुड़ा हूटा इसी जो जो से किमेरा है उसके ने के डरे काम अन्चे के जए इसक्ता है उसके इसक्ता सब्सक्राइब करते हैं तो आप अपरादी के अंदर करते हैं और इसके अलावा जाहिर करने के बाद यानि की महिला या कोई भी लड़की हो अगर वो नहीं चाहती है उसके बाद भी कोई प्रोश या फिर कोई इनसान या कोई लड़का ँसका किसी electronic द्वाइस का प्रयोग करके उसकी निगरानी करता है उसका पीछा करता है तो क्या इसपर कोई कारवई हो सकती है क्या इससे अपराद माना जाएगा बिल्कुल माना जाएगा वक्ता बनके और हमारे कानून के अंदर जो सेक्सौल ओफेंसर रेलेडियन जो अपराद है इनके अंदर जो हमारे इंडिन एबलेज एक्ट है वो बहुत अचर्श पीर कहता है कि अगर कोई महिला अगर उसके भी कहते हैं उसके बहुचूद भी वह पॉटोग्राफ वीडियो करता है यह अपने पर अपना पर इस्टोर करता है यह वन पोनोग्राफी वह बनाता है जी फिस्टी पोर्म अगर हम देखेंगी तो पच्चों को पेछ अपने आप में अपराथ की केटरी इम जो लॉव है लॉव बिल्कुल यह कहता है कि प्रिजेंट्चर एक्विस के गिल्स नहीं होती है कि उसने अपराद नहीं किया यह वह सहमती थी तो यह अपने अपने एक महिला जो जो शेक्शन ऑफेंस है उनको बहुत कड़ा बनाने की रिदिशा में एक कारल कदा है रिशिपाल जी हम कई बार देखते हैं छेरचाड की कबरें हो या इव टीजिंग की घटनाएं आपने भी कई बार सुनी होंगी और असी घटनाएं अकसर सामने आती रहती हैं ऐसे में जो घटनाएं होती है उन पीड़ताओं को क्या करना चाहिए दोशियों पर कैसे बन देखो हमें टाचेए के पूते हैं मानलीजे, आपने अपने बन पॉड़ी पार्स को किसी महिना को दिखा सकता है तो येव टीजिंग आपामा उसे में रिचाता है तो सिस्तिा बहुरू किशा कर्नाएं इसमें ट्रूंं के इव डिटनाएं होती है इसमें जए को उत ह प्रोविजन्स हैं उनको जोड़े गए और जैसे 509 है अगर मान लीजे कोई तिकी महीदा के बारे में अश्ली शब भी बोल रहा है तो वह भी इव-टीजी जरूरी है उसको टेच कर रहा है या उसके पास आ रहा है जो बहुत सारी अजी जो गटनाए है जिसको बहुत सारी कि अपराद जी को इव-टीजी को जन्री जी के टेगरी वह मान पिसको पैसिफाइज करेंगे तो वह टेक्सोल अपराइज में अलगला तरीकिते प्रभाशित हैं अब इंपॉर्टन है कि महीदा को सबसे पहले जब भी कोई एव-टीजी करता है और को बीए को गुरुप को प्रभाशित करता है question कोई प्रभाशित को आफ प्रभाशित है कि अप्रभाशित करनेगे जिब भी कोई पिस्ति करता है और अगर कोशिछ करता था इसके बाद साविस करने नहीं unmut Hero पुलिस कारवाई करता है तो वो इसके अलावा इक थाड आदमी जो रख पुलिस कंपने कर सकता है और इसके अलावा इस जो पुलिस कारवाई कर सकता है पुलिसे कारवाही करती है, तो जिसे अम पुलिस पुम है, इन धिकुटो ऑशicular करती है, PER 152 पर अभीजेर ओके लि adventure 있는 तो अभी उस्साव में नो थायए, जे टिसे अमे वहिम ए लग देद देल अगए इसने ज्याइदे ऑप्राद अप्रादी जिसने ने को सज्दाढ जाने परादी जाना पड़ता है फुरा एक्षाल पेस करना पड़ता है इसे जो प्रॉविजन से इसके अंदर इर तीर्जिंग या तीर्जिद्च चमवन की जितारा होती है उसने अगर महीला को दबाओ देखेर एकिती तरीके से को एकित समझाता करना मिचाए लो भी समझा परादी जो है उसकी सजा बक्ती है बिल्कुल रिशेपाल जी बहुत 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 तरीके से अपने इसको समझाया जिसको प्रॉपर तरीके से से जो महिला है जो लड़किया इसको देखेगी तो बहतर तरीके से समझ पाएंगी कि उनकी सेफटी के लिए वो क्या कुछ कर सकती है रिशेपाल जी दफतर में चेरचाड या और यॉन अपीडन की जो घटना होती है उनसे कैसे निप्टे महिला है उनसे कैसे निप्टे मह सब्सक्राइब या है जो लिखती है जो आपे जोपन पर जोपीफ बशुचन को रहा है उसके है कि इस निपटे महिला है जो आपर छोप करती है उनसे मजबूर है उसकी चाहिए करना है और उसको खेज़ाब कारवाई भी वो असी पित्तर बताया उसके अंदर को अशन फ् यह स्टे भी कोई को क्रीदिव बीद देखें कर रहा है उसको उसको बनाना होता अगर वो नहीं बनाते तो उसके उपर दिमानी की करवाई की जिर्शिपाल जी आपने अभी कहा कि महिलाओं की कई तरह की मजबूरियां होती हैं जिसकी वज़त से कई बार ऐसा होता है कि वह खुलकर किसी बात को नहीं कह पाती है लेकिन जब महिलाओं के घरों में ही इस तरीके की जो घटनाएं देखने को मिलती हैं उनके परिवार के वाले ही सदसे उनके साथ जब इस तरह की घटनाएं होती हैं डॉमेस्टिक वाईलेंस के तहत उनको राहत कैसे मिल सकती है तो अपने अपने दो अलग बात है यह शब्द आपने अपने एक सिविल लौ है जिसका प्रोसीजर जो है वो कि महिलाओं के प्रिकिवानी कि कोई कोई विक्ति है उसको देख वाल नी करता है उसको खचा नी करता है सब्सकहतो other our should do इस न्ति सब्सक्राइब करते हां सब्सक्राइब नहीं करते हैं हुँ जब महिला जब डिमयपरेंजिक महिली कांकरती है यह सब्सक्राइब करें यह पत्नी लियämä, गोसे महीलत तरन बाहर नकाला जाता है उसकोlag ile मीहलत के जाता है तो इसको दो मेंस्टिक वायलेज की फिर्टी वीवाहीता है और इसके अनवा 4981 अनर भी जो पुस्के अन जो दो प्रोयलिटी है वह मानती की हो सिती है जो फिरो परशान करने के लिए शारीज रूप से परिशान के लिए तो बहुत सारी प्रोविजिस है इसके लिए सेख् परिशान किया जाता है, तब भी महिला जो है, वो यह तो पुरिस में कर सकती हैं, अधरवाइस जो डिमेस्टी वालेस एक और प्रुविजन से, उनमें जो निकस्ता मैजिस्ट्रे दोता है, वहाँ पे आखशिकायत कर से, जब भी महिला से संबंदी जो सेक्षवर उपेंस के के सो अधर आखे तो पहुते हैं, तो होँआपर कॉंस्टल को बलाएयाता है, और पोशिश भी होती है, कि जो महिला पुलिस अधिकारी हो, जो उनकी बात पो सुनें, और उनकी बात पो समझो, और केस को पूली तरीकितें, अच्छे समझें जिस्क्टर महिला को बताने में पर्ब सकते और उसको बतानों पार्ज उसको पराने को अपर ना हो, परेशानी न आ हो अपनी बात पूली तरीकिते रखाइर का पूली तरीकिते हैं, पूली सदिखारी को सकते हैं अकिरा मेला-इसलिकल, जो पूरी तरी के लिए और श्रपाल जी बहुत बहुत धनेवाद आपका हमारे साथ जूड़ने के लिए और इस पर खास जानकारी हमारे दर्शकों को और हम तक पहुँचाने के लिए तो फिलाल लीगल हेलप लाइन में मेरे साथ इतना ही मुझे दीजे जाज़त नमस्कार